So guys, Bigg Boss seventeen की स्टार्टिंग हो चुकी है और यहाँ पहले ही दिन बहुत ही बड़ी चीज़ देखने को मिली है, क्योंकि यहाँ पर शो के अंदर munawar faruqui और mannara Chopra, जो कि प्रियंका चोपड़ा की कज़न है, इन दोनों को ही Confession room में बुला लिया गया है और यहाँ पर bigg boss ने munawar faruqui से माफ़ी मंगवाई है। इसके अलावा उनसे उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी पूछा गया है। अब आइए बताते हैं आपको क्या है पूरी न्यूज़। सो गाइस, शो के अंदर mannara Chopra और munawar faruqui दोनों एंटर होते हैं, जहां पर Mannara को bigg boss ने मॉनिटर बनाया होता है और वो munawar faruqui से तीन घरों में किसी एक घर को चुनने के लिए बोलती हैं, जिसके बाद munawar faruqui और उन दोनों के बीच छोटी सी नोक-झोंक हो जाती है, जहां पर munawar faruqui साफ तौर से बोलते हैं कि उनका जो मन करेगा वो वही करेंगे और ऐसे में यहाँ पर खुद bigg boss बीच में इंटरफेयर करते हैं और munawar faruqui को Confession room में बुलाते हैं, जिसके बाद munawar faruqui को bigg boss साफ तौर से ये बात बताते हैं कि बिल्कुल उन्होंने mannara Chopra को इस समय मॉनिटर बनाया हुआ है घर का और वो जैसा बोलेंगी आपको वैसा ही करना पड़ेगा। जिसके बाद भी munawar faruqui इस चीज़ पर bigg boss से भी थोड़ी बहुत नोक-झोंक करते हैं और वो अभी भी इस बात पे पूरी तरह से विश्वास नहीं कर रहे कि mannara Chopra इस समय bigg boss घर की मॉनिटर हैं। इसके अलावा उनसे bigg boss ने एक सवाल भी पूछा कि आपको घर के बाहर जितने भी कंटेस्टेंट हैं जो कि अभी तक एंट्री ले चुके हैं, उनमें कौन आपको ऐसा लगता है जो सबसे ज़्यादा बोरिंग है। तो यहाँ पर munawar faruqui बिना कुछ सोचे समझे नील भट्ट का नाम ले लेते हैं। अब फिलहाल आप munawar faruqui को सपोर्ट करते हैं या फिर bigg boss की किसी और कंटेस्टेंट को, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।